दोस्तों इस तरह का एनिवर्सरी वाला स्टेटस वीडियो क्रिएट करके किसी की भी एनिवर्सरी में अगर दोस्तों आप लोग विश करना चाहते हो तो आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आप सभी को सिखाऊंगा इस तरह का आपको हैप्पी एनिवर्सरी वाला स्टेटस वीडियो किस तरह से क्रिएट करना है। इस तरह का एनिवर्सरी वाला स्टेटस वीडियो क्रिएट करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन का जरूरत पड़ेगा। एप्लीकेशन का नाम है kinemaster. अगर दोस्तों इस तरह का एनिवर्सरी वाला स्टेटस वीडियो अगर आप लोग खुद से क्रिएट करना चाहते हो तो इस वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर एंड तक देखते रहो। अगर दोस्तों इस तरह का एनिवर्सरी वाला स्टेटस वीडियो अगर आप लोग अगर मेरे से क्रिएट करवाना चाहते हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट या इंस्टाग्राम पर जरूर मैसेज करना, नहीं तो दोस्तों आप लोग इस नंबर पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, kinemaster ऐप को ओपन करना है। kinemaster ऐप आप लोग दोस्तों जैसे ओपन करोगे आपका kinemaster का इंटरफेस कुछ इस प्रकार का आपको दिखने को मिलेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको न्यू प्रोजेक्ट में आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दोस्तों दिखने को मिलेगा थ्री टू फोर रेशियो, इसको सिलेक्ट करके आपको नीचे क्रिएट में क्लिक करना है। क्लिक करके आपको एक बार बैक आ जाना है। आपको लेफ्ट साइड के मिडिल में सेटिंग ऑप्शन दिखने को मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करके आपको नीचे आ जाना है एडिटिंग में। एडिटिंग में आने के बाद डिफ़ॉल्ट फोटो ड्यूरेशन दोस्तों आपको फोर सेकंड या फोर पॉइंट फाइव सेकंड के आसपास रख के आपको नीचे आ जाना है। फोटो डिस्प्ले मोड को आपको यहाँ पर फुल स्क्रीन करना है और आपको ट्रांजैक्शन ड्यूरेशन को वन पॉइंट फाइव सेकंड रखना है। इतना दूर हो जाने के बाद आपको बैक आना है और यहाँ पर आपको मीडिया ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करके दस से बारह फोटो आपको ऐड करना है। दोस्तों फ़ोटो को ऐड करने के बाद आपको वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन में आना है। आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फ़ोटो के ऊपर में क्लिक करना है। अगर दोस्तों आपका फ़ोटो का साइज कुछ इस प्रकार से अगर आ रहा है तो आपको यहाँ पर इस पेन एंड जूम के ऑप्शन में जाना है। उसके बाद दो उंगली से इस प्रकार से फ़ोटो को आपको फुल स्क्रीन करना है, ठीक है। तो सिंपली से दोस्तों इस प्रकार से आपको फुल स्क्रीन करने के बाद आपको साइड में जो आपको डबल लाइन देखने को मिलेगा यहाँ पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। और इसी प्रकार से आपको वीडियो के एंड तक सभी फोटो को फुल स्क्रीन कर लेना है, जो कि मैं कर चुका हूं पहले से ही। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, फिर से पेन एंड जूम के ऑप्शन में जाना है और दोस्तों आपने जो यहाँ पर डबल लाइन में क्लिक किया था आपको यहाँ पर क्लिक को हटा लेना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एंड पोजीशन में आपको क्लिक करना है और थोड़ा आपको दोस्तों इस प्रकार से वीडियो को जूम करना है, जो कि दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, वीडियो के स्टार्टिंग पोजीशन से लेकर आपको एंड तक इस प्रकार से आपको जूम करना है। जूम करने के बाद आपको फ़ोटो को मिडिल में दोस्तों यहाँ पर प्लस वाला आइकन देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और आपको क्लिक करने के बाद आपको ट्रांजैक्शन इफेक्ट को ऐड करना है फोटो स्लाइड वाला, ठीक है। दोस्तों फोटो स्लाइड वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट आपको लगभग छः ट्रांजैक्शन इफेक्ट मिलेगा। तो आपको क्या करना है, एक एक करके आपको वीडियो के एंड तक आपको ये वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट को ऐड करते जाना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं फटाफट से सभी प्लस वाला आइकन में फोटो स्लाइड वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट को ऐड कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों मैं आप सभी को दिखाता हूँ।
दोस्तों फोटो स्लाइड वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट को ऐड करने के बाद आपका वीडियो का इंटरफेस कुछ इस प्रकार का दिखने को मिलेगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है, फर्स्ट फोटो में क्लिक करना है और फर्स्ट फोटो का लेंथ दोस्तों आपको कुछ इतना दूर तक आपको ले लेना है, ठीक है। इतना दूर तक आपको आने के बाद आपको एंड पोजीशन में जाना है और एंड पोजीशन का फोटो का लेंथ इतना दूर रख के आपको सीजर वाला ऑप्शन में जाके राइट साइड ट्रिम करना है। उसके बाद आपको दोस्तों इस वीडियो का लेंथ अगर थर्टी सेकंड से कम हो रहा है तो आपको थर्टी सेकंड करने के लिए आपको फ़ोटो में क्लिक करना है और इस तरह से आपको थोड़ा थोड़ा लेंथ बढ़ा के इस वीडियो को आपको थर्टी सेकंड तक एडजस्ट कर लेना है। दोस्तों इस प्रकार से आपको थर्टी सेकंड इस वीडियो को करने के बाद आपको ऊपर इस एरो में आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर वीडियो को थोड़ा आपको रेजोल्यूशन बढ़ाने के बाद आपको ten eighty P sixty F S में वीडियो को सेव कर लेना है, ठीक है, जो कि मैं पहले से ही इस वीडियो को सेव कर चुका हूँ। तो आपको वीडियो को सेव कर लेने के बाद बैक आ जाना है। अब बैक आ जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, जो आपको फर्स्ट वाला प्रोजेक्ट दिखने को मिलेगा ये वाला, इसके थोड़ा बगल में थ्री डॉट दिखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर आपको क्लिक करके आपको डुप्लीकेट में क्लिक करना है और आपको यहाँ पर sixteen is to nine ratio select करके आपको यहाँ पर डुप्लीकेट में क्लिक कर लेना है। और ऊपर वाला प्रोजेक्ट को जैसे ओपन करोगे इस प्रकार का इंटरफेस दिखने को मिलेगा और आपको फर्स्ट फोटो में क्लिक करके पेन एंड जूम के ऑप्शन में जाना है। जाने के बाद इस प्रकार से आपको फ़ोटो को फुल स्क्रीन करना है और आपको फ्रेम में एडजस्ट कर लेना है, ठीक है। और साइड में डबल लाइन जो है आपको इसमें क्लिक कर लेना है। अगर दोस्तों एंड पोजीशन जूम करना चाहते हो तो मैं पहले से ही आपको बता चुका हूँ पहले वीडियो में किस तरह से आपको एंड पोजीशन को जूम करना है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं फटाफट से सभी फ़ोटो को इस प्रकार से फुल स्क्रीन कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैं वीडियो के एंड तक सभी फ़ोटो को फुल स्क्रीन कर चुका हूँ और आपको यहाँ पर क्या करना है, ये वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट को चेंज करना है, नीचे आ जाना है क्लासिक ट्रांजैक्शन में और आपको जूम आउट वाला सिलेक्ट करना है। जितना फोटो में आपने फोटो सेलेक्ट वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट को ऐड किया था सभी को आपको चेंज करके यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है दोस्तों जूम आउट वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट, ठीक है। तो मैं फटाफट से कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैं वीडियो के एंड तक जूम आउट वाला ट्रांजैक्शन इफेक्ट को ऐड कर चुका हूँ और एक चीज़ करना है, फोटो के ऊपर मैं क्लिक करके आपको विग्नेट को ऑन करना है, ठीक है। जैसे फोटो में क्लिक करोगे आपको विग्नेट का ऑप्शन दिखने को मिलेगा और इस प्रकार से आपको एक एक करके सभी फोटो का विग्नेट आपको वीडियो के एंड तक ऑन कर लेना है। स्टार्टिंग पोजीशन में आके लेयर ऑप्शन में जाके आपको इफेक्ट ऑप्शन में आना है और बेसिक इफेक्ट में आके ब्लर वाला इफेक्ट को ले लेना है। लेने के बाद ब्लर को चारों ओर इस तरह से करना है और आपको सेटिंग ऑप्शन में जाके थ्री करना है और ब्लर का लेंथ वीडियो के एंड तक आपको ले चले जाना है। स्टार्टिंग पोजीशन में आके आपको लेयर ऑप्शन में जाके मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करना है और दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार का anniversary वाला टेम्पलेट वीडियो को लेना है। लेने के बाद आपको स्प्लिट स्क्रीन में जाके फिल स्क्रीन करना है और थोड़ा नीचे मिलेगा आपको ब्लेंडिंग ऑप्शन, आपको करना है यहाँ पर स्क्रीन। इतना दूर करने के बाद लेयर ऑप्शन में जाके मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करना है और आपने जो वीडियो kinemaster से एक्सपोर्ट किया था उसको आपको लेना है।
लेने के बाद टेम्पलेट के ऊपर आपको जो फ्रेम दिखने को मिल रहा है यहाँ पर क्लिक करके, मतलब दोस्तों इसके ऊपर आपको रख के आपको इस तरह से जूम करना है जितना दूर तक फ्रेम का बॉर्डर है, ठीक है। इतना दूर करने के बाद ऊपर थ्री डॉट में क्लिक करके सेंड टू बैकवर्ड में क्लिक करना है और आपको क्रॉपिंग ऑप्शन में जाके इस प्रकार से आपको साइड को क्रॉप करना है, ठीक है। साइड को क्रॉप कर लेने के बाद आपको क्या करना है, आपको ये जो चारों फ्रेम दिखने को मिल रहा है यहाँ पर फोटो एडजस्ट करना है। तो फोटो लेने के लिए लेयर ऑप्शन में जाके आपको मीडिया ऑप्शन सेलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कोई भी एक फ़ोटो को आपको लेना है। लेने के बाद आपको क्रॉपिंग ऑप्शन में जाके मार्क्स ऑन करना है और शेप्स में जाके आपको इस तरह का एक शेप्स ले लेना है, ठीक है। और आपको शेप्स को थोड़ा ऊपर आपको एडिट करना है। एडिट करने के बाद आप चाहो तो मिडिल का फ़ोटो जूम कर सकते हो। और एक बार आपको बैक आ जाने के बाद यहाँ पर आपको जो साइज का जो फ्रेम दिखने को मिल रहा है इस साइज मुताबिक आपको फ़ोटो को जूम आउट जूम इन कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको सेंड टू बैकवर्ड करना है और आपको फ़ोटो का लेंथ वीडियो के एंड तक ले चले जाना है। इसी प्रकार से दोस्तों आपको क्या करना है, जो आपको साइड में तीनों फ्रेम दिखने को मिल रहा है यहाँ पर आपको साइज छोटा करके फ़ोटो को एडजस्ट कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख रहे हो मैं वीडियो के एंड तक तीनों फ़ोटो को बहुत अच्छे से एडजस्ट कर चुका हूँ। और एडजस्ट करने के बाद आपको क्या करना है, एक बार आपको वीडियो को प्ले करके देख लेना है किस तरह से एडिटिंग हुआ है। अगर दोस्तों मेरे तरह एडिटिंग क्रिएट करने में अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर दोस्तों इस वीडियो को अगर आप सभी को अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। तो मिलते हैं दोस्तों एक न्यू इंटरेस्टिंग न्यू वीडियो के साथ। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही था।